दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, current affair special for MPPSC 2019, 12 तारीख को जो अपना पेपर है उसके लिए करंट अफेयर को तैयार किया गया है। लास्ट में करंट, बखूबी आप लोग जानते हैं कि करंट हमेशा कब का याद रहता है, तो लास्ट का याद रहता है, इसलिए IND ACADEMY के द्वारा लास्ट में करंट अफेयर लाया गया है। और जो हमारी टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज चल रही है उसके माध्यम से लगभग 300 क्वेश्चन आपके केवल और केवल करंट अफेयर के and then MP current affair का जो क्वेश्चन थे वो लगभग 100 क्वेश्चन मैंने क्वेश्चन के फॉर्म में अलग से कवर कराए हैं। तो जो भी अगर इंटरेस्टेड है तो वो टेस्ट सीरीज के लिए मुझसे भी बात कर सकते हैं, तो वो अभी अपना टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। और वीडियो सॉल्यूशन मैंने यूट्यूब पे भी एक दो तीन चार वीडियो के डाल दिए हैं, तीन चार टेस्ट पेपर के डाल सक डाल दिए हैं, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। <clears throat> इसी के साथ साथ कंप्यूटर, स्पोर्ट्स और आपका पर्यावरण विभेद और एमपी स्टैटिक प्लस करंट का एक संकुलित पेपर बनाया गया है, कंपाइल करते हुए कि एक ही पेपर अगर आप पढ़ लेते हैं तो लास्ट में रिवीजन के लिए सबसे बेस्ट पेपर है, उस पेपर को मैंने बनाया है। और अगर कोई करंट की पीडीएफ लेना चाहता है, सिर्फ और सिर्फ करंट की जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, तो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपए में आपको ये पीडीएफ दे दी जाएगी। जो आप सौ सौ रुपए की, डेढ़ डेढ़ सौ रुपए की किताब खरीदते हैं, ये सिर्फ कंपाइल करते हुए आपको पच्चीस रुपए में मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ आपको दो test paper free of cost provide करा देंगे, जो आपके तीन टेस्ट पेपर है करंट अफेयर से रिलेटेड, तो आप तीनों आराम से करंट अफेयर कर सकते हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं करंट की पीडीएफ के लिए, सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज में। <clears throat> चलिए बात करते हैं करंट अफेयर की। <clears throat> चलिए देख लीजिए, और एक्ट को भी मैंने कवर करा दिया, तीनों को कंपाइल करते हुए कवर करा दिया है। जैसा कि यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हो, मैंने लिखा भी है कि अंतिम दिनों के लिए स्पोर्ट्स का भी, एक्ट का, कंप्यूटर का, इन सब का अगर आपको चाहिए हो तो ले सकते हैं आप, जिस तरह से भी हो, जैसा भी हो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं अगर किसी के लिए भी इंटरेस्टेड। अभी बहुत दिन है आपके लिए, मतलब पूरा एक सप्ताह है अभी। मान लीजिए आज सोमवार है, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, पांच दिन, ये वो आखिरी दिन है जहां आप सिलेक्शन के बिल्कुल नजदीक पहुंच सकते हैं। लेकिन एक बात कहना चाहूंगा, सिलेक्शन देखिए, सिलेक्शन पढ़ने से नहीं होता है, सिलेक्शन आपके आत्मविश्वास से होता है कि आप में धैर्यता कितनी है, आप में आत्मविश्वास कितना है। लास्ट टाइम है, मैं एक ही चीज आप लोगों से फिर से कहना चाहूंगा, जो मेरे साथ हैं मैं उनसे भी यही कहता हूं, जो मेरी अकेडमी में है और जो नहीं है छात्र उनके लिए मैं ये कह रहा हूं कि बेटा ध्यान रहो, सिर्फ और सिर्फ अपने आत्मविश्वास पे भरोसा रखो। आपने सब पढ़ लिया है, सब कुछ है, आप पढ़ेंगे 10 तारीख तक, 11 तारीख तक और पढ़ेंगे, लेकिन सबसे बड़ी चीज है कि आप उसको कितना रिकॉल कर रहे हैं, रिवीजन कितना कर रहे हैं। मैं क्वेश्चन के फॉर्म में भी हो सकता है कि क्वेश्चन के फॉर्म में भी कराता हूँ, रिवीजन भी करा रहा हूँ, <clears throat> ठीक है। मैंने कोचिंग भी एक खत्म करने के बाद मैंने दो बार रिवीजन भी करा दिया है क्लास में, ठीक है। अभी भी मैं रिवीजन करा रहा हूँ क्लास में, तो डिपेंड is that कि आप उसको रिवीजन कितना कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों से सिर्फ एक ही चीज कहना चाहता हूं कि आप लोग रिवीजन पे ध्यान दीजिए और अपने आत्मविश्वास का अपना संयम नहीं खोना है। सबसे ज्यादा लड़कियां डिमोटिवेट होने लगती हैं, प्रेशर ले लेती हैं, लास्ट टाइम में तबीयत खराब कर लेती हैं, ये सब बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। अपने धैर्यता रखो, बहुत अच्छा होगा, जो होगा अच्छा होगा, आज नहीं तो कल होगा, हर मुश्किल का हल होगा। चलिए आगे बात करते हैं।
करंट अफेयर पर चलते हैं, सबसे पहले मुद्दे देख लेते हैं। मैंने मुद्दों के बारे में सबसे पहले चर्चा करी है कि कौन-कौन से मुद्दे जो अपने लिए इंपॉर्टेंट है, इनको मैं शुरू से टेस्ट सीरीज में देते भी आ रहा था और एक एक डिटेल टेस्ट सीरीज में कवर की गई है, ठीक है। सॉल्यूशन में मैंने बताया भी है, जो वीडियो सॉल्यूशन है उसमें मैं बता भी दूंगा और अच्छे से बता दूंगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण अधिनियम 2019, तीन तलाक, तलाक की बिद्दत पर रोक से लेकर यह मुद्दा था। अब देखिए यहाँ पे लोग क्या करेंगे, पूरा निचोड़ निकाल देंगे। भाई मेरे पूरा निचोड़ अभी जरूरत है ही नहीं है, वो सिर्फ ये पूछेगा किस तारीख को आ गया, राष्ट्रपति ने कब हस्ताक्षर कर दिए। <clears throat> तो देखो 19 सितंबर को, ठीक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल के तीन तलाक को 2018 की बात हो रही, दंडनीय अपराध घोषित करने के लिए एक अध्यादेश को स्वीकृति प्रदान की गई थी, लेकिन 31 जुलाई 2019 को इसको राष्ट्रपति के द्वारा हस्ताक्षर कर दिया गया, स्वीकृति प्रदान दे दी गई, बिल्कुल याद रखना है। और फरवरी 2019 में प्रख्यापित अध्यादेश को प्रतिस्थापित किया था, लेकिन इसको सीधा याद रखना है 31 जुलाई, एक डेट याद रखनी है कौन सी, मैंने इसलिए फालतू की चीजें नहीं लिखवाई हैं, सिर्फ और सिर्फ मेन हस्ताक्षर है कि भैया कितने वर्ष का कारावास होगा, कितने वर्ष का कारावास होगा, 3 वर्ष का लिखा है, ठीक है, छोटा लिखा है, 3 वर्ष का लिखा है। रुकिए मैं पेन का कलर चेंज कर दूं, चलिए 3 वर्ष का होगा, तो ये याद रखना है कितने वर्ष का, 3 वर्ष का। और ये अपराध कैसा है, ये अपराध कैसा है, देखिए संज्ञेय अपराध को क्या कहते हैं, गैर बिना वारंट के अब गिरफ्तारी, तो गैर कानूनी है, गैर का गैर कानूनी जैसे अपन बोलते हैं, और संज्ञेय अपराध है, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए। चलिए इतना ही याद रखना है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। तलाक बिद्दत, फिर पूरी आप रामायण याद करो, बिल्कुल याद नहीं है। फोन पे व्हाट्सएप पे ये सब कोई भी जरूरत नहीं है भाई, मुद्दे की चीजें याद रखो। पॉक्सो, प्रोटेक्शन चिल्ड्रन सेक्सुअल वाला इंपॉर्टेंट है ये, बस इसका याद रखना है। फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, protection children for sexual offence. इसमें याद रखना है जो आपको एज है 18 साल से कम उम्र के लड़के लड़कियों के साथ होने वाले यौन शोषण अपराध तथा पोर्नोग्राफी से संरक्षण देता है। ये याद रखनी है कितनी है, 18 वर्ष, 16 और 14 नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या। सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या जो 2009 में संशोधन करके 30 कर दी गई थी, 30 प्लस 1, अब वो कितनी हो गई, 33 प्लस 1, तीन महिलाएं छोड़ दीजिए। 2009 में 30 प्लस 1 थी। शरद बोबड़े वर्तमान में कौन से नंबर के हैं, 47th number के अपने मुख्य न्यायाधीश हैं, तो 46 थे रंजन गोगोई, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए। चलिए आगे बात करते हैं <clears throat> motor वाहन संशोधन अधिनियम 1988, ये देखिए 1988 लिखा हुआ है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि मोटर वाहन संशोधन अधिनियम किसमें किया गया 2019, तो 1988 में किया गया। कब किया गया ये इंपॉर्टेंट है, तो कब किया गया ये आप लोगों के सामने है, बताइए। <clears throat> 5 अगस्त 2019 को ये संसद द्वारा पारित कर दिया गया था, लेकिन 9 अगस्त 2019 को, कब को, 9 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति की इसको मंजूरी मिल गई थी। लागू कब से हुआ, 1 सितंबर 2019 से ये लागू हो गया। तो 1988 में ये संशोधन किया गया। अब क्या-क्या संशोधन किए गए थे भैया, नशे में गाड़ी चलाने पर जो न्यूनतम 2000 रुपये कर दिया, 1000 से बढ़ा के।
सॉरी दो हज़ार रुपये था, उसको बढ़ा के दस हज़ार रुपये कर दिया। हेलमेट नहीं लगाने पे सौ रुपये से एक हज़ार रुपये कर दिया। वही सब चीज़ें हैं, अगर किसी भी, अगर आप गाड़ी को आपातकालीन सेवा वाली जो गाड़ियाँ होती हैं, वाहन होते हैं, उनको रास्ता नहीं देते, दस हज़ार रुपये। एक बार ये प्रावधान आप देख लेना, ठीक है। चलिए <clears throat> लेकिन ये किया क्यों था? क्योंकि भारत एक सड़क, जो सड़क सुरक्षा पर घोषणा पत्र है वो है ब्राजीलिया घोषणा पत्र, ब्राजीलिया घोषणा पत्र है, उस पर इन्होंने हस्ताक्षर करे हुए हैं, इसलिए इन्होंने इसका ये मुद्दा लिया। चलिए, जम्मू कश्मीर का मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है। जम्मू कश्मीर का मुद्दा बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए। किस भाग के तहत आती है 370 धारा? ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 370 धारा जो आती है भाग 21 के तहत आती है, ठीक है, <clears throat> भाग 21 के तहत ये आती है। अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध से संबंधित है। 9 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिलाने हेतु आर्टिकल 370 के प्रथम खंड को छोड़कर सभी खंड समाप्त कर दिए गए। अब जब ये समाप्त किए गए तो क्या होगा भैया, इसके बाद समाप्त कर दिए तो दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए और पैंतीस ए भी स्वतः समाप्त हो जाएगी, ठीक है। दो केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए जिसका नाम था जम्मू और लद्दाख, और इसके बाद संख्या कितनी हो गई थी आपकी <clears throat> 28 राज्य हो गए थे और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए थे। चलिए, तो ये दोनों 31 अक्टूबर से अस्तित्व में आ जाएंगे। डेट ये दोनों याद रखनी है, कब लाया गया, कब तो 9 अगस्त को, लेकिन लागू कब से होंगे, 31 अक्टूबर से अस्तित्व में आ जाएंगे। जम्मू कश्मीर में विधानसभा बनाई जाएगी 239 ए के तहत, ठीक है, आर्टिकल 239 ए के तहत इसमें विधानसभा बनाई जाएगी, जबकि इसमें लद्दाख में नहीं होगी। लोकसभा जम्मू के प्रथम आपके उपराज्यपाल एलजी इन्होंने लिखा हुआ है, उपराज्यपाल लिख लीजिए, याद रहेगा आपको। उपराज्यपाल कौन है पहले? गिरीश चंद्र मुर्मू। और लद्दाख के पहले लोग उपराज्यपाल कौन है? आर के माथुर। इस तरह से याद कर लेना। राज्यसभा सीटें एक है और उधर पे लद्दाख में एक भी नहीं है। और अगर पुनर्गठन की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए एक एक फैक्ट यहाँ कवर कराया गया है, एक एक फैक्ट को यहाँ पे लेकर चला हूं मैं कि आर्टिकल 3 के तहत होगा, 2 और 4 मत लगा देना अगर पुनर्गठन हो रहा है, क्योंकि नए राज्य का मिलन नहीं हो रहा है, पुनर्गठन हो रहा है इसका, तो आर्टिकल 3 के तहत होगा। बिल्कुल <clears throat> ये धमाकेदार वीडियो है, याद रखना, ये धमाकेदार वीडियो है। वो वीडियो ब्रह्मास्त्र जैसे कहते हैं ना, करंट अफेयर का ब्रह्मास्त्र चला दिया गया है IND ACADEMY के द्वारा। चलिए आगे बात करते हैं। तो जम्मू कश्मीर में ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना, सीटें कितनी हैं? 5 और 4 सीटें बिल्कुल याद रख लेना लोकसभा में। राज्यसभा में एक है सिर्फ, लद्दाख के पास एक भी नहीं है। और उसके बाद आपकी विधानसभा में कितनी है? पीओके की सीटें छोड़ देना, 107 में से 24, बाकी तुम्हारी लद्दाख के पास, ओ सॉरी जम्मू के पास सीटें आ जाएंगी। चलिए आगे बात करते हैं इसमें। हाँ, दो सौ उनतालीस के तहत तुम्हारा किसके तहत होगा? पहला जो अनुच्छेद होगा दो सौ उनतालीस में जम्मू कश्मीर बताया, दो सौ उनतालीस ए में, और दो सौ उनतालीस के अनुसार लद्दाख बन जाएगा दूसरा केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। वही देख लेना वहां पे, वही केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख है वहां पे, फिर कुछ और सोचने लगो।
असम में राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर एनआरसी की फाइनल सूची जारी। कब की गई फिर जारी फाइनल सूची जारी? फाइनल सूची इकतीस अगस्त 2019 को जारी की गई थी। इसके तहत मुद्दा क्या था? यह मुद्दा था नागरिकता प्राप्त करने का अधिकार की बात की गई थी। नागरिकता प्राप्त अधिकार करने के लिए जो 25 मार्च दो उन्नीस सौ इकहत्तर से पूर्व की बात की गई थी, कौन से पहले के जो भी लोग होंगे वो कहाँ रहेंगे, अगर वो रहे होंगे असम में तो उन्हें नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी। और इसमें से उन्नीस लाख लोग बाहर हो गए हैं, ठीक है। तो इस तरह से याद रखना भी फिर से ये चीज होगी। और पूरे भारत में अब क्या मुद्दा है ये अभी पूरी डिटेल बताते हैं। सी सी ए एन आर सी में क्या अंतर है, कैसा है, ये पूरी एक एक चीज आपको यहाँ क्लियर हो जाएगी, क्योंकि ये मुद्दा आ सकता है, लास्ट में चर्चा में रहा है, इसलिए घबराना नहीं है, बस जुड़े रहना है, अंत तक वीडियो को देखना है और जहां जहां अच्छा लगे वहां वहां लाइक दबाते रहना है और वीडियो को शेयर जरूर करते रहना है। आप लोगों के साथ हम खड़े हैं सर, आप लोग बस मेहनत कीजिए। इतने कम, जैसे कि मैंने बताया भी था कि मैंने पाँच सौ रुपये में आपको पीडीएफ भी दी, टेस्ट सीरीज भी दी, तब भी लोगों के पेट थोड़ी पचते, उन्हें और चाहिए इतने कम में, ठीक है। जितना हो सकता सर उससे ज़्यादा मैंने किया है और अपना बेस्ट देने के प्रयास किया। IND ACADEMY ने पूरा प्रयास किया। बीस टेस्ट पेपर पाँच तारीख को कमिट किए थे और पाँच तारीख की रात को पूरे टेस्ट पेपर प्रोवाइड करा दिए गए हैं। इसी तरह से पूरे सब्जेक्ट मैंने एक एक कवर कराए हैं। अब इससे ज़्यादा सर क्या होता है, <clears throat> ठीक है। चलिए <clears throat> असम की बात बता दी गई आपको। आईएनएस संधि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है, आईएनएफ संधि इंपॉर्टेंट कह रहा हूं ना मैं, ब्रह्मास्त्र चला दिया गया है ये। अभी आप लोग पढ़ेंगे कहेंगे सर क्या बात है, intermediate range nuclear force treaty, intermediate range nuclear force treaty बिल्कुल याद रखना है। ये कब हुई थी? उन्नीस सौ अठासी में प्रभावी हुई थी, एक जून उन्नीस सौ। कुछ लोगों के सर आपने डेट गलत लिख दी, भैया आठ दिसंबर उन्नीस सौ सतासी को बनी थी लेकिन प्रभावी एक जून उन्नीस सौ अठासी को हुई थी, और जिसे समाप्त कर दिया अमेरिका द्वारा दो अगस्त दो हजार उन्नीस को। परमाणु हथियारों के नियंत्रण के लिए आईएनएफ संधि अमेरिका और रूस के मध्य हुई थी। चलिए आगे बात करते हैं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मोटर वाहन के बाद। मोटर वाहन में संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी का हुआ संशोधन। दादा ई कॉमर्स कंपनी को पहली बार उपभोक्ता संरक्षण कानून के दायरे में लिखा। अब भैया इसमें जिसको डिटेल पढ़नी है वो पढ़ सकता है, अपन को तो सिर्फ इतना पढ़ना है कब हुआ, क्या प्रावधान हुआ, ठीक है। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम आपको हमने बता दिया कब भैया क्या है, ई कॉमर्स कंपनी को पहली बार दिया गया, और इसकी तो और डिटेल मैंने उसमें कवर कराई है, क्या कहता हूँ टेस्ट पेपर में, ठीक है। यहाँ तो मैंने संक्षिप्तता लेके चलता गया, लेकिन उस समय अपने पास भरपूर समय था ना, तो उस समय बड़ी आराम से कराया। चलिए इस समय अपन को क्या करना है, एक एक चीज देखते हुए चलनी है। <clears throat> इसके बाद बात करते हैं जिसमें क्या प्रावधान किया गया था, जिला एक करोड़ रुपए तक, जिला का एक करोड़ रुपए तक प्रावधान कर दिया, राज्य का एक करोड़ से दस करोड़ तक और राष्ट्रीय का दस करोड़ से ऊपर के मुद्दे उसमें प्रावधान कर दिया। कोरस की बात करते हैं, कोरस, कोरस जरूर याद रखना। ये कोरस क्या है? Commandos for railway securities, commandos for railway securities है। इसमें एक बहुत बड़ा मुद्दा ये है कि ये किसने चालू किया है, ठीक है, ये किसने चालू किया है ये याद रखना है। तो भारतीय रेल ने रेल में यात्रा करने वाले यात्रियों के सामान की रक्षा हेतु एक नया दल गठित किया है, यात्रियों की व सामान की रक्षा हेतु एक नया दल गठित किया है जिसका नाम है कोरस। गला सूख जाता है सर। कोरस की बात करते हैं, कोरस याद रखना हिंदी और इंग्लिश दोनों में शब्द। चलिए आगे बात करते हैं फेडोर। फेडोर भी एक इंपॉर्टेंट शब्द है, ठीक है, जो दोनों शब्द मैंने एक ही जगह लिखवाए हैं इसलिए फेडोर याद रखना क्या कहलाता है। फेडोर को ऐसे भी लिखते हैं, फेडोर। फेडोर कहलाता है final experimental demonstration object research. रूस द्वारा अगस्त 2019 में फेडोर नामक मानव रोबोट अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा जाएगा। किसके द्वारा भेजा जाएगा? रूस के द्वारा। फेडोर रूस के द्वारा मानव रोबोट अंतरिक्ष अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा जाएगा। हाउडी मोदी, हाउडी मोदी, बिल्कुल 21 सितंबर से लेके 27 सितंबर की वो दिन जरूर याद रखना। इनकी यात्राएं मैंने अलग से कवर कराई हैं, एक बार जरूर देख लीजिए सर, वरना पछताओगे ओ मुझे छोड़ के जो तुम जाओगे। यही तो बात है। 22 सितंबर 2019 टेक्सास की ह्यूस्टन शहर एनआरजी स्टेडियम। चलिए सीएए क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, छाप लो दिमाग में, इसको जूम कर देता हूं मैं, देख लीजिए आप जूम करके। एनआरसी क्या है भैया, सीएए, सीएए क्या है? सीएए है नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019। ये बॉक्स अगर रट लिया ना तो याद रखना चांदी हो जाएगी। सीएए क्या है? नागरिकता संशोधन अधिनियम। किसमें किया, एनआरसी से क्या अलग है, पूरी चीज आपको हम क्लियर कर देते हैं। लोकसभा 9 दिसंबर में लाया गया था, राज्यसभा में 11 दिसंबर को, राष्ट्रपति के द्वारा 12 दिसंबर को पारित कर दिया गया। 9, 11, 12, ये इंपॉर्टेंट है। लोग मुझसे फोन करके पूछे सर कब तक का करंट पढ़े, ये पढ़ लेना भैया, 12 दिसंबर है, क्योंकि लास्ट फॉर्म 12 दिसंबर को भरा था, इसलिए 12 दिसंबर जरूर पढ़ना। संशोधन नागरिकता कानून 1955 में किया गया, या नागरिकता संशोधन एक्ट 2019 में सर्वप्रथम लागू करने वाला राज्य कौन सा है सर? गुजरात है। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं थोड़ी सी और डिटेल। एनआरसी के प्रावधान क्या है, एनआरसी के प्रावधान में देखते हैं। सीएए और एनआरसी में अंतर आपको बताते हैं। इस संशोधन अधिनियम के जरिए धार्मिक उत्पीड़न की वजह से, किसकी वजह से? धार्मिक उत्पीड़न की वजह से तीन देश याद रखने हैं, एबीपी, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान। चौथा नहीं है ना नेपाल, ना भूटान, ना म्यांमार, बिल्कुल रट लेना। अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से 31 दिसंबर 2014, ये डेट याद रखना है।
31 दिसंबर 2014 से पहले। अच्छा हाँ, एक ट्रिक हम भूल ही गए, बाप पहले आप, क्या बात है, बाप पहले आप, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, वाह वाह वाह। 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में आने वाले हिंदू, सिख, बौद्ध, ईसाई, पारसी, जैन को नागरिकता मिलेगी। जो भ्रम फैलाया जा रहा है सर वो चीज नहीं है, आप लोग समझ लीजिए थोड़ी सा, ये भ्रम भ्रमित जनक चीजें हैं, इसको कोई मतलब नहीं है, उनसे दूर रहिए क्योंकि गलत चीज है। सिर्फ इसमें साफ उल्लेख किया गया कि हिंदू, सिख, बौद्ध, पारसी, जैन, ईसाई को नागरिकता मिलेगी। इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान लोगों को, जो मुस्लिम लोग हैं उन्हें बाहर कर दिया, इनको नागरिकता मिल जाएगी। जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश और पाकिस्तान के लोग हैं, इकतीस दिसंबर दो हजार चौदह से पहले। नागरिकता की सीमा ग्यारह वर्ष से कम करते हुए जो पहले प्रावधान था ग्यारह, उसको छह वर्ष कर दिया गया। बात करते हैं सीएए और एनआरसी में क्या अंतर है। सीएए गैर मुस्लिम समुदायों को भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान करता है, सिर्फ इतनी सी बात है सर, बस इतना याद रखना। और एनआरसी नागरिकों का राष्ट्रीय रजिस्टर है जो भारत के अवैध घुसपैठियों को निकालने के उद्देश्य से एक प्रक्रिया है। इसके बारे में अपन विशेष चर्चा करते हैं मेंस में। ये देखो, किसी ने सोचा होगा इस समय कौन है, ये कहते हैं भाई साहब सबका बाप पहले आप। IND ACADEMY देखो क्या सटीक सा, असम का मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, बीजेपी के भैया, याद कर लेना आ जाएगा। और इस सर हमने तो एनआरसी पढ़ा, सर हमने सीएए पढ़ा, 9 अगस्त 11 अगस्त 12 दिसंबर पढ़ा, 9 दिसंबर 11 दिसंबर 12 दिसंबर पढ़ा, लेकिन सर मुख्यमंत्री भूल गए। सर सोनोवाल सो ही जाओगे वहां पे। चलो आगे बात करते हैं कर्नल चेवांग रिंग चेन सेतु। कर्नल चेवांग, अब कहोगे सर ये क्या नाम है? भैया ये नाम है, पढ़ लो। सिंधु की सहायक नदी श्योक नदी पर एक पुल है। 21 अक्टूबर 2019 को इसका उद्घाटन किया गया था। इसका नाम भारतीय सेना के उच्च पदस्थ अधिकारी रहे कर्नल चेवांग रिंगचेन के नाम पर किया गया, जिन्हें दो बार महावीर चक्र से सम्मानित भी किया जा चुका और उन्हें लद्दाख का शेर भी कहा जाता है। अगर आ गया लद्दाख, ये नहीं आएगा सेतु, पूछ ले लद्दाख का शेर किसे कहा जाता है, उसमें ऑप्शन होगा कर्नल चेवांग रिंग, लगा दोगे सर क्या पता कौन है। चलो, स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2019 के तहत जो रेल मंत्रालय है उसी उसी ने क्या किया है, स्वच्छ भारत मिशन के तहत ही स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत मिशन शुरुआत करी। महात्मा गांधी की डेढ़ सौवीं जयंती पर उन्होंने एक रिपोर्ट भी जारी करी जिसके तहत पहला राज्य तुम्हारा, पहला जिला तुम्हारा जयपुर है, दूसरा जोधपुर और तीसरा दुर्गापुर है, और अठारह अठारह रेलवे जोन हो गए हैं वर्तमान में, याद रखना है। फिट इंडिया अभियान की बात करते हैं, देखिए फैक्ट फैक्ट एक जगह ले लिया है, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट उनको यहीं कवर करा दिया गया है, ज्यादा परेशान नहीं होना है सर, बस मस्ती में चलना है और अपने गीत गाते चलना है। <clears throat> ज्यादा परेशानी हो भजन वजन सुन लेना, बिल्कुल लास्ट टाइम पे बिल्कुल बेस्ट करना है अपन को अपना। चलिए इसके बाद देखते हैं फिट इंडिया मूवमेंट पे।
खेल दिवस 29 अगस्त 2019 को PM Modi, fit India movement याद रखना, उन्नीस सौ पंचानवे से 29 अगस्त को क्या मनाया जा रहा है? मेजर ध्यानचंद की स्मृति में के अपन राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं, उन्हीं की स्मृति में 2002 से क्या कर दिया था? ओहो बताओ ना, ध्यानचंद पुरस्कार की शुरुआत कर दी थी। हम फिट तो इंडिया फिट, टैगलाइन है भैया, याद कर लेना, पीएम मोदी द्वारा दी गई थी। भारत सरकार द्वारा 2022 तक, 2022 तक ये लक्ष्य रखा था भैया, बहुत इंपॉर्टेंट लक्ष्य है। देखो मैंने एक एक फैक्ट कवर कराया है, आपसे आ गया कि कितने का लक्ष्य रखा, डेढ़ सौ, एक सौ पचहत्तर, दो सौ, फिर ढूंढते रहोगे, अरे यार सर क्या पता, हमने तो ये पढ़ा ही नहीं है, सब पढ़ लिया, यही छोड़ दिया। तो ऐसा नहीं करना है सर, जो इंपॉर्टेंट है उसको कवर करा दिया गया है, ठीक है। जो थोड़ी बहुत हो सकता है कि नहीं हो तो वो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। आप लोगों के द्वारा कवर किया होगा, आप लोग होशियार छात्र हैं, ठीक है, तो उसको आप एक बार देख लेना। <clears throat> सरल है एक state rooftop solar attractiveness index के तहत ये चीज आई है, जिसका नाम है सरल, इसका नाम है सरल, इसके तहत आया है। तो भारत सरकार वर्ष 2022 तक 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य रख रहा है। 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य रखा हुआ है। इसमें से 100 गीगावाट आपकी सौर ऊर्जा से लेगा, 60 गीगावाट पवन ऊर्जा से, 10 गीगावाट बायोमास से और 5 गीगावाट लघु जल विद्युत क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य इसमें समाहित किया गया है। चलो इसके बाद बात करते हैं कि देश में महिला विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है, 16 है। एक एक फैक्ट है, एक बार देख लीजिए आप लोग। बाईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन, बाईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन कहाँ किया गया सर? पहली बार पूर्वोत्तर क्षेत्र मेघालय शिलोंग में। <clears throat> ये याद रखना है आपको कि 8 से 9 अगस्त 2019 में, 8 से 9 अगस्त 2019 में ये कहाँ किया गया आपका कि प्रथम अवसर है जब इस सम्मेलन का आयोजन देश के पूर्वोत्तर क्षेत्र में किया गया, पूर्वोत्तर के मेघालय में, मेघालय यानी शिलोंग में। दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना, दिबांग किसकी सहायक नदी है? कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे, हर चीज मैं थोड़ी ना बताऊंगा। दिबांग बताइए। अरुणाचल प्रदेश में स्थित है ये भैया, 16 जुलाई 2019 को स्वीकृति दे दी गई थी अभी टेर ठीक है। चलो इसकी बात कर लेते हैं, कितना ऊपर है, 278 मीटर ऊंचे बांध का निर्माण किया गया है। ये भारत का अगर पूर्ण रूप से निर्मित होने वाला है, भारत का सबसे ऊंचा बांध होगा, है नहीं है, होगा, गलत मत कह देना कि सर आपने तो गलत पढ़ा दिया, होगा लिखा है, ठीक है। और यह एक बात और फैक्ट है यहीं पे कि यह भारत में निर्मित की जाने वाली सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना भी होगी, क्योंकि 2828 मेगावाट उत्पादन हो जाएगा, 240 240 के 12 प्लांट लग जाएंगे तो 2800 होगा, है नहीं है अभी। चलो कालेश्वरम लिफ्ट परियोजना की बात कर लेते हैं, तेलंगाना में है, इसी को याद रखना, कालेश्वरम लिफ्ट परियोजना कहाँ है? तेलंगाना में। एर्थ राष्ट्रीय पार्टी है सर, एक एक फैक्ट बताया मैंने, अगर यही आ जाएंगे तो क्या करोगे, ठीक है। ये अपने आप में रामबाण हथियार है, पहले बाप जो कहते हैं ना अपन, हाँ करंट का बाप है ये, एनपीसी एनपीपी की बिल्कुल ऐसे इतना रट लो आप, अभी देखो आप आखिरी तक एक भी फैक्ट निकल जाए तो कहना आपने इतनी किताबें पढ़ी, सब पढ़ा। देखो एनपीपी नेशनल पीपल्स पार्टी, 7 जून 2019 डेट याद रखना, आगे डेट तो क्या कर लोगे सर, है ना। तो 7 जून 2019 की डेट याद रखना है। ये वो ऐतिहासिक पल जब भारत जन निर्वाचन आयोग ने एक और पार्टी, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया एक और पार्टी को, और ये पूर्वोत्तर की पहली राष्ट्रीय पार्टी और वर्तमान में कितनी हो गई? 8, 7 नहीं है। इसका किताब चिन्ह क्या है? चुनाव चिन्ह किताब है। और ये जो अपने कौन <clears throat> पी ए संगमा थे उनके द्वारा ये नेशनल पीपल पार्टी की स्थापना की गई थी। वर्तमान में कॉनराड संगमा है, मेघालय के मुख्यमंत्री। अब इन्होंने ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि इन्हें चार राज्यों में, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मेघालय, किस किस में? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मेघालय में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। अयोध्या मामला, अयोध्या विवाद मामला सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो अयोध्या विवाद मामले में पूरा चीज याद करने की जरूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने सब लिख दिया यहाँ, ठीक है। अब क्या हुआ कैसे हुआ ये सर आप देख लेना, बाकी मैंने जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैंने कवर कराया है। अगर कुछ छूट जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, तो और भी बच्चे उसको देख लेंगे। 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अयोध्या में विवादित, 30 सितंबर 2010 की डेट याद रखना है, एक 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे की डेट याद रखनी है। तो 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अयोध्या में जो विवादित थी 2.77 एकड़ जमीन को 3 लोगों में बांट दिया, सुन्नी बोर्ड को दे दिया, निर्मोही अखाड़ा को दे दिया और रामलला विराजमान को दे दिया। लेकिन इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। अब चुनौती दी गई तो भैया 9 दिसंबर का दिन, 9 दिसंबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय की 5 सदस्यीय संविधान पीठ ने क्या किया, निर्णय दिया। और 5 सदस्यीय संविधान पीठ के लोग याद रखना कौन कौन से थे, रंजन गोगोई, सॉरी ये दिसंबर नहीं है, इसको नवंबर कर लेना, ये गलत लिख दिया इनने, 9 नवंबर है, ठीक है, ये गलत लिख दिया इन्होंने। <clears throat> देखो ये गलत लिखा है इसने, जब गलत पढ़ लेगा फिर कहेगा सर आपने गलत किया। 9 नवंबर है, 9 दिसंबर कैसे हो गया सर, 9 दिसंबर को तो वो हुआ था। 9 नवंबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय की 5 सदस्यीय संविधान पीठ Ranjan Gogoi, S A Bobde, D Y Chandrachud, Ashok Bhushan, Abdul Nazeer द्वारा फैसला दिया गया। इसके हेड कौन थे? Ranjan Gogoi, S A Bobde, D Y Chandrachud, Ashok Bhushan, Abdul Nazeer द्वारा फैसला दिया गया। विवादित जमीन पर रामलला विराजमान का हक, ठीक है, और मुस्लिम पक्ष को अयोध्या शहर में 5 एकड़ भूमि देने की बात की गई। बात करते हैं आगे, बाबरी ढांचा याद रख लेना, 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को एएसआई की, क्या कहते हैं इसको, एस्ट्रोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना 1861 में, संस्थापक अलेक्जेंडर कनिंघम, वर्तमान निदेशक उमा शंकर है, उमा शर्मा है, उमा शंकर नहीं है, देखो ये भी गलत लिखा, उमा शर्मा। चलिए आगे बात करते हैं करतारपुर कॉरिडोर की। एक एक फैक्ट को कवर कराया है, एक एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है उसको कवर आपके सामने करा दिया गया है, अब आप देख सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं किसकी, करतारपुर कॉरिडोर की। करतारपुर कॉरिडोर क्या कहता है?
करतारपुर कॉरिडोर की अगर बात करें तो 26 नवंबर 2018 को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने डेरा बाबा नानक से करतारपुर साहिब गलियारे का अनावरण शिलान्यास किया था। बताओ भैया ये इंपॉर्टेंस। 9 नवंबर 2019 को इसको खोल दिया, बारह, बारह नवंबर को खोला गया था, तो 9 नवंबर 2019 को गुरु नानक जी की जो 550वीं जयंती मनाई गई थी उसके उपलक्ष्य में इसको खोल दिया गया था। ठीक है, तो 12 नवंबर को इसको खोल दिया गया था। <clears throat> चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं किसकी, 24 अक्टूबर में याद रखना कि 24 अक्टूबर 2019 को भारत पाकिस्तान के मध्य एक समझौता भी हुआ था, 24 अक्टूबर 2019 को, और उसी के बाद इसको खोल दिया गया। चलिए कब बताया, एमपी सरकार के तहत इसको जोड़ दिया गया था। एमपी सरकार में किसको जोड़ा गया था, तीर्थ दर्शन योजना में मैंने दिखाया था कि एमपी सरकार ने इसको जोड़ दिया था करतारपुर को अपने तीर्थ दर्शन योजना में। 550वीं जयंती किसकी मनाई गई, गुरु नानक जी की मनाई गई। और इन्होंने इनके द्वारा एक कर जो प्रति यात्री जो शुल्क लिया जा रहा वो कितना है, बीस अमेरिकी डॉलर, बीस अमेरिकी डॉलर। चलिए भारत का पहला day night match, test match जो हुआ था भारत बांग्लादेश के मध्य हुआ था ईडन गार्डन कोलकाता में। चलिए 22 से 26 नवंबर 2019 के मध्य। संविधान संशोधन की एक बार डिटेल बात कर लेते हैं। संविधान संशोधन सबसे इंपॉर्टेंट है। 101वां संविधान संशोधन की अगर बात करें तो 122वां संशोधन था, ये बिल्कुल एक्ट बन गया था, विधेयक था ये, सॉरी, ठीक है, ये अपना संशोधन विधेयक था, ठीक है। इसके तहत किसको लाया गया था, जीएसटी को लाया गया था। एक एक डेट यहाँ मेंशन करिए जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। राज्यसभा में 3 अगस्त, लोकसभा में 2016 है। राज्यसभा में 3 अगस्त 2016, लोकसभा में 6 अगस्त 2016, प्रेसिडेंट ने 8 सितंबर 2016 और तत्काल प्रभाव से 12 सितंबर से जीएसटी परिषद का निर्माण कर दिया था 2016 ही से। और 1 जुलाई 2017 को पहला जीएसटी दिवस मनाया था, यह भी याद रखना है, ठीक है, ठीक है, पहला जीएसटी, फर्स्ट जीएसटी दिवस मनाया था। चलिए आर्टिकल 279 में इसका उल्लेख किया गया है। 102वां संविधान संशोधन की अगर बात करें, जो संशोधन विधेयक था तो 123 में था, 102वां एक्ट बन गया था आपका। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, इसके तहत एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और एक 3 सदस्य बनाए गए। तो लोकसभा 338 खा जोड़ दिया गया था आर्टिकल, ये याद रखना है, ठीक है। और आपका मानवाधिकार में संशोधन करते हुए वहां भी ऐड कर दिया। तो लोकसभा की बात करें तो 10 अप्रैल 2017 में, 11 अप्रैल 2017 को राज्यसभा में लाया गया। 103 में अगर बात करें तो 103 में कौन सा बन गया, 124वां संशोधन विधेयक 103 में एक्ट बन गया। सवर्णों के लिए 10% आरक्षण की बात करता है ये तीन जन-, नौ, नौ जनवरी दो हजार, दो हजार उन्नीस को, ठीक है, 8 जनवरी, 11 जनवरी, 9 जनवरी। आर्टिकल 15-16 में उपखंड 6 को जोड़ दिया गया था। <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट एक और आता है कि बगदादी का अंत कर दिया था 27 अक्टूबर, 26 अक्टूबर की रात को, 27 अक्टूबर को, और फिर उसके बाद बगदादी की घोषणा कर दी थी मृत्यु की शायद उनतीस, इकतीस अक्टूबर को, ठीक है। और इसके लिए जो ऑपरेशन चलाया गया था वो याद रखना है, इस्लामिक स्टेट, इसका फुल फॉर्म है आईएसआई का प्रमुख है ये, है ना, Abu Bakr Baghdadi, Abu Bakr al Baghdadi के मरने की घोषणा करी 27-28 अक्टूबर को। अमेरिका की दिवंगत मानव अधिकारी थी कार्यत्री कायला म्यूलर, कायला म्यूलर।
इसके द्वारा इसकी घोषणा की गई है। इनके ऑपरेशन का नाम इनके नाम पर रखा गया है। परवेज को फांसी की सजा भी दे दी गई है। बिल्कुल एक एक फैक्ट लिखा है। देखिए 70 दिसंबर 2019 को इनको फांसी की सजा दी गई है। 70 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? 2019 में हुआ था, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति थे रामाफोसा। और इकहत्तर में की अगर बात करें तो इकहत्तर में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि 2020 में कौन होंगे? ब्राजील के बोलना सुना रहा का तुम्हें, देखो बुंदेलखंडी में याद कर ली जो का बोलना सुना रहा तुम्हें, अपन बोलत है ना अपनी भाषा में, तो राष्ट्र ब्राजील के राष्ट्रपति में जे आर बोल सुना रहा हो, बोलना सुना रहा हो का तुम इतनी देर से बोल रहे हैं हम, तो <clears throat> ब्राजील के बोलना सुना रहे। पंद्रहवां भारत प्रवासी भारतीय दिवस 21 से 23 जनवरी प्रत्येक दो वर्ष में कर दिया है भैया। वाराणसी में हुआ था। मुख्य अतिथि थे मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जुगन्नाथ बोलते हैं अपन। और सोलहवां होगा 2021 में है। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन सबसे इंपॉर्टेंट भैया, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन, हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा। भारत एवं फ्रांस ने संयुक्त रूप से भारत एवं फ्रांस ने संयुक्त रूप से 30 नवंबर 2015 में पेरिस में संयुक्त राष्ट्र जलवायु की कॉप 21 में अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन को लॉन्च किया था, जिसका नाम इंटरनेशनल सोलर अलायंस है। इसकी औपचारिक स्थापना 6 दिसंबर 2017 में की गई और प्रथम सभा 3 अक्टूबर 2018 को, दूसरी सभा अभी की गई थी 31 अक्टूबर 2019 को नई दिल्ली में। आईएसएक फ्रेमवर्क में हस्ताक्षरकर्ता अगर देशों की बात करें तो 83 है, जबकि 78 देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। चलिए इसके बाद बात करते हैं, ये लाइन खींच लेना यहाँ पे। इसके बाद बात करते हैं क्या गाफ राई रायवा रीवा बोलते हैं, रीवा युग शुरू हो गया। कहाँ शुरू हुआ? अभी जापान में एक नया युग शुरू हुआ, क्योंकि जापान के जो 1 मई 2019 को हुआ है, लेकिन अगर औपचारिक रूप से बोले तो अक्टूबर की डेट थी एक, ठीक है, मैंने क्वेश्चन में कवर किया ही है। जापान का नया युग 1 मई 2019 को नारुहितो जापान के 126 में राष्ट्र सम्राट के रूप में सिंहासन पर आसीन हुए, ठीक है, जिसमें अक्टूबर में हुआ था, जिसमें अपने राष्ट्रपति जी भी गए थे, 1 मई 2019 को हुए। और इसी के साथ साथ जो पुराना युग था हीसेई युग, उसका अंत हो गया, हीसेई युग का अंत हो जाता है, और नया युग आके हितो जो सम्राट थे उनके जाने से इसका अंत हो गया हीसेई युग का, और नया युग आता है नारुहितो से रीवा युग, ठीक है। गाफा टैक्स क्या है? गाफा से याद रखना है गूगल, गूगल, ए से अमेज एप्पल, एफ से फेसबुक और ए से अमेजन। ये चार कंपनियां हैं, इन पर क्या किया है फ्रांस सरकार ने टैक्स लगा दिया है, इसको बोला गया है गाफा। ये कब लगाया गया है आपका? ये लगाया है जुलाई 2019 में, और 1 जनवरी 2019 से ये तत्काल प्रभाव से डिजिटल कंपनियों द्वारा अर्जित किए गए इनके डिजिटल टर्नओवर पर लगेगा, ठीक है। अब इसमें पूरा है 700 मिलियन, ये सब कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं।
एससीओ संगठन, एससीओ संगठन के बारे में डिटेल बात बता देते भैया। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आ गए अपने, देखिए फैक्ट लगभग पूरे कवर करा दिए गए जो फैक्ट फैक्ट हैं। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की बात करते हैं अब सर, बहुत से अब देखिए इंडेक्स इंडेक्स मैंने अलग से कवर कराए हैं तो वो उसको यहाँ सम्मिलित नहीं किया गया है, ठीक है। तो आप वहाँ से एक बार देख सकते हैं, मैंने अलग से दो दो तीन तीन जगह उनको कवर करा दिया गया, तो आप उनको वहाँ से एक बार देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों की। तो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में देखें तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट देखिए, सम्मेलन पूरे नहीं पढ़ने पड़ते, कुछ लोग होते हैं जो सभी याद करते हैं। सर अब देखिए एक बात मैं कहना चाहूंगा, आएगा कुछ जो टफ आता है वो ना आपसे बनेगा ना किसी से बनेगा। आप 100% कोई नहीं कर सकता, कोई भी मास्टर हो, चाहे मैं हूं चाहे कोई भी मास्टर हो, 100% नहीं कर सकता सर कोई भी, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए 80 से 85 नंबर की तैयारी का, 15 क्वेश्चन और ऐसी रहने दीजिए, ठीक है। फिर वहाँ वहाँ डिपेंड करता है कि आपको जो आप लगाते हैं तुक्के जिन्हें अपन बोलते हैं वो कितने सही बैठ रहे हैं। चलिए आगे बात करते हैं एससीओ सम्मेलन की, शंघाई सहयोग संगठन। इसका फुल फॉर्म है 19वीं बैठक जो हुई थी जिसमें 13 से 14 जून अपने, और सम्मेलन वही याद करने पड़ते हैं जिसमें कोई भारत का नागरिक गया हो या भारत के अधिकारी गए हों, जैसे मोदी जी जाते हैं, राष्ट्रपति जी जाते हैं, तो वो अपन याद कर लीजिए। फालतू की सम्मेलन पढ़ते जो इंपॉर्टेंट है उनमें देख लीजिए, सभी इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं सर। शंघाई सहयोग सम्मेलन की अगर बात करें तो उन्नीस में तेरह से चौदह जून 2019 मोदी जी इसमें गए थे, जो किर्गिस्तान में हुई थी, ठीक है। या, यात्रा भी याद हो गई कि तेरह से चौदह जून की यात्रा इन्होंने की थी, ठीक है। तो उन्नीसवां हुआ था, ये याद रखना है। <clears throat> चलिए जून, ये याद रखना है कि कब मिले थे इंडिया पाकिस्तान, जून 2016, चौदह चौबीस जून 2016, ठीक है। जी ट्वेंटी शिखर शिखर सम्मेलन की अगर बात करें तो जापान, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जापान फोर्टीन्थ मोदी गए थे इसमें, याद रखना है जापान में ओसाका में। फिफ्टींथ जो होगा ये मैंने सोलह सत्रह तक लिखवा दिए, क्यों? क्योंकि सत्रहवां भारत में होगा इसलिए याद रखना है। 2022 में जी ट्वेंटी तो होगा, सबको याद है जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस में, लेकिन कौन से नंबर का होगा? सत्रह नंबर का। और अभी जो हुआ है ओसाका में जापान में, वो हुआ है फोर्टीन्थ नंबर का, जिसमें गए थे मोदी जी। तो ये सत्ताईस से अट्ठाईस जून के मध्य होगा, सत्ताईस से अट्ठाईस जून के मध्य। चलिए इन्होंने डेट लिखना भूल दी, देख लीजिए एक बार। पंद्रह दो हज़ार बीस सऊदी अरब रियाद में और सोलह दो हज़ार इक्कीस इटली में। इसके बाद बात करते हैं जी सेवन शिखर सम्मेलन। तो जी सेवन शिखर सम्मेलन की अगर बात करें तो पैंतालीस में लिखा हुआ है ये, ठीक है। चौबीस से छब्बीस अगस्त 2019 इसमें भी गए थे, फ्रांस में हुआ था क्योंकि ये बहरीन फ्रांस एक साथ गए थे। गुट निरपेक्ष आंदोलन नेम इंपॉर्टेंट है, अजरबैजान की राजधानी बाकू में हुआ था 1961 और अठारहवां हुआ था ये जो गुट निरपेक्ष इस बार हुआ था वो अठारहवां हुआ था 25 से 26 अक्टूबर 2019 अजरबैजान की राजधानी बाकू में। साइट्स का कॉप 18 साइट्स का वन्यजीव सुरक्षा हेतु ये किया गया था 17 से 28 अगस्त जेनेवा में। अंकटेड की जो कॉप होती है मरुस्थलीकरण के लिए, अंकट मरुस्थलीकरण के लिए कॉप चौदह किया गया था, याद रखना दो से तीन सितंबर दो हज़ार उन्नीस ग्रेटर नोएडा नई दिल्ली में। आसियान, हम अपना आशियाना बसाएंगे कहाँ? पैंतीसवां थाईलैंड बैंकॉक में इकतीस अक्टूबर से पैंतीसवां हुआ था ये, इकतीस अक्टूबर से चार नवंबर के बीच। इसके बाद ब्रिक्स ग्यारह, ब्रिक्स ग्यारह में भी गए थे ब्राजील में, ब्राजीलिया घोषणा पत्र जारी किया गया था यहाँ पे, ठीक है, तेरह से चौदह नवंबर के मध्य। और नाटो का तीसवां सदस्य कौन बना? उत्तरी मैसेडोनिया।
नाटो की स्थापना मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। वैज्ञानिक परिदृश्य थोड़ी सा देख लेते हैं, यहीं पे मैं पर्यावरण पर्यावरण सब कवर करा दूंगा एक एक बार, कुछ कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको। चलिए इसके बाद याद रखना एक और फैक्ट है भी मैं उसको फैक्ट में कवर करा दूंगा कि बोरिस जॉनसन यूनाइटेड किंगडम के बन गए, ठीक है। एक एक फैक्ट आपके वहां पे कवर हो जाएंगे। और चक्रवात मैंने अलग से कवर कराए हैं, तो एक बार चक्रवात जरूर देख लेना आप लोग, मैंने एक एक कवर करा दिया चक्रवात। चलिए इसके बाद बात करते हैं किसकी, सर्वाधिक उपग्रह अब किसके हो गए हैं। वैज्ञानिक परिदृश्य में देखें तो सर्वाधिक उपग्रह आपके शनि के हो चुके हैं। 7 अक्टूबर 2019 को अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने इस चीज की घोषणा कर दी कि 20 और नए उपग्रह इनके मिल गए हैं, ठीक है। और बृहस्पति के याद रखना कितने हो गए हैं, उन्यासी। शनि ग्रह के सौरमंडल बृहस्पति के सर्वाधिक उन्यासी और बयासी हो गए अब किसके, शनि के। तो शनि सबसे बड़ा हो गया, 20 नए उपग्रह, बृहस्पति के उन्यासी सेकंड पर। 2002 में सॉरी 2006 में खोजे गए क्षुद्र ग्रह नामकरण का नामकरण भारतीय शास्त्रीय गायक भारतीय शास्त्रीय गायक पंडित जसराज के नाम पे किया गया था। 2006 BP 32 नामक इस उपग्रह को, BP 32 नामक इस उपग्रह को पंडित जसराज नाम से नाम से दिया गया। बस इतना याद रखो बाकी। और पंडित जसराज को पद्म विभूषण से भी सुशोभित किया जा चुका पद। चंद्रयान 2 की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर यहाँ से कोई है तो वो कौन सा है, चंद्रयान 2। चंद्रयान 2 क्या कहता है ये देख लेते हैं अपन पहले। चंद्रयान 2 कहता है कि 22 जुलाई की डेट बिल्कुल इंपॉर्टेंट रख लेना, 22 जुलाई 2019 की, ठीक है। G S L V M K three mark से इसको भेजा वाला था, बाहुबली जो पॉकेट भी बोलते हैं अपन, 2000 प्रक्षेपित किया गया था। ऐसा पहला मिशन जो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंच, पहुंचकर वहां अनुसंधान संचालित करने हेतु लक्षित है। वजन तेईस सौ उनहत्तर, लेकिन इससे संपर्क टूट गया था। इसमें दो वो भेजे थे, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक विक्रम साराभाई, इसमें <clears throat> अंतर्गत ऑर्बिटर और रोवर, लैंडर तथा रोवर, दो चीजें भेजी गई थी। एक लैंडर भेजा गया था और एक रोवर भेजा गया था। चलिए, लैंडर को इसमें विक्रम नाम दिया गया था, रोवर को प्रज्ञान नाम दिया गया था। तो लैंडर को क्या नाम दिया गया था, विक्रम, ठीक है, और रोवर को क्या नाम दिया गया था, प्रज्ञान। लेकिन इससे संपर्क टूट गया था कब, 7 सितंबर को इससे संपर्क टूट गया था। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव में लैंड करने की प्रक्रिया के दौरान लैंडर का संपर्क इसरो से नियंत्रण केंद्र से टूट गया, तो ये याद रखना है। चलिए इसके बाद बात करते हैं 16 जुलाई को 2019 को अपोलो 11 के 50 वर्ष पूरे। अपोलो 11 किसका मिशन था, नासा का पहला मिशन जिसे अपन जानते हैं, जो 16 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रक्षेपित किया गया था। ये भी देख लीजिए, 50 वर्ष पूरे हो गए। और इसी से अपने कौन गए थे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, एल्ड्रिन, चंद्रमा की सतह पर उतरने वाले प्रथम अंतरिक्ष। इसरो के 50 साल पूरे हो गए भैया 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, ये भी याद रखना है। चलो, नासा का dragon fly mission, dragon fly mission याद रखना किसका है, ड्रैगन फ्लाई नासा का है। शनि के उपग्रह टाइटन के अन्वेषण हेतु 2026 तक, और 2026 तक जाएगा, लेकिन 2034 में ये टाइटन पर पहुंचेगा, ठीक है। तो 2026 में ड्रैगन फ्लाई नामक मिशन को प्रक्षेपित किए जाने का प्रस्ताव रखा हुआ है अभी। गगन मिशन याद रखना 2022 तक का है प्रावधान कि भारत का पहला मानव युक्त अंतरिक्ष बनेगा ये, ठीक है।
और यहाँ पे एक और पॉइंट मिल जाएगा आपको, नेपाली सेट। तो नेपाली सेट से याद रखना है आपको कि नेपाल का है, ठीक है। नेपाली सेट नेपाल का प्रथम उपग्रह है। गगनयान की बात कर लेते हैं। हाँ, P S L V C forty five से कौन सा मिशन भेजा गया था? पी एस एल वी, एक एक फैक्ट देख लीजिए आप, सी फोर्टी फाइव से एमी सेट मिशन भेजा गया था, एमी सेट मिशन छोड़ दीजिए। चलिए बात कर लेते हैं गगनयान की। तो गगनयान हमने आपको बता दिया, भारत का पहला मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन 2022 में भेजा जाएगा। बेपी कोलंबो, ये क्या है? बेपी कोलंबो क्या है कि 20 अक्टूबर 2018 को, ये थोड़ी सा 18 के भी फैक्ट है, याद रखना है कि ये बेपी कोलंबो 2025 में बुध ग्रह की कक्षा में प्रवेश करेगा और यह यूरोप का पहला मिशन है बुध ग्रह पर, बुध ग्रह हेतु पहला यूरोपीय मिशन है, ठीक है। और ये किसके साथ है? इसका किस किसने किया था? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी तथा जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन, जापान की क्या है? जाक्सा, याद रखना, जाक्सा और ईएसए के मध्य ही है, ठीक है, ये दो चीजें हैं। पेगासस स्पाईवेयर की बात करते हैं। इनसाइट मिशन किसका है? नासा का है इस समय, ठीक है, इनसाइट मिशन। अब अपन बात करते हैं किसकी? पेगासस स्पाईवेयर। ये नाम याद रखना, स्पाईवेयर एक प्रकार का मालवेयर है। मैंने एक एक कंप्यूटर में फैक्ट कवर कराया, तो Pegasus spyware Israeli company NSS द्वारा विकसित किया गया, सिर्फ इतना याद रखो। प्रोजेक्ट सोली क्या है? प्रोजेक्ट सोली की अपन के इंपॉर्टेंट है कि गूगल ने पिक्सल 4 स्मार्टफोन सीरीज में मोशन सेंस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है। इस टेक्नोलॉजी का विकास प्रोजेक्ट सोली के तहत किया गया, सिर्फ इतना याद रखना है। परम शिवाय सुपर कंप्यूटर क्यों इंपॉर्टेंट है? परम शिवाय सुपर कंप्यूटर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि 19 फरवरी 2019 में मोदी जी के द्वारा परम शिवाय नामक सुपर कंप्यूटर का लोकार्पण किया गया था और यह सीडेक द्वारा डिजाइन एवं निर्मित कंप्यूटर है, ठीक है। ये कहाँ स्थापित किया गया है? I I T B H U, I I T B H U में वाराणसी में स्थापित किया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, वाराणसी में स्थापित है। और इसकी गति की अगर बात करें क्षमता तो 833 टेराफ्लॉप, 833 टेराफ्लॉप। चलिए 106वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की बात कर लेते हैं। लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब में हुई थी 30 से 7 जनवरी 2019 में, ठीक है। 105वीं याद रखना है जो पूर्वोत्तर में क्षेत्र में हुई थी, लेकिन 107वीं जो वर्तमान में हो रही है वो कहाँ है? बेंगलुरु में, 2020 बेंगलुरु में भी चल रही है ये। 9 जुलाई 2019 को डब्ल्यू एच ओ द्वारा श्रीलंका को खसरा मुक्त घोषित कर दिया गया था। कब किया गया था? इस समय खसरा मुक्त किसको घोषित किया गया है? श्रीलंका को किया गया खसरा से मुक्त, खांसता नहीं है श्रीलंका, खसरा से मुक्त अब कर दिया गया। 17 जुलाई 2019 का इंपॉर्टेंट है क्योंकि कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में घातक इबोला रोग, कौन सा रोग? कांग्रोज, कांगो में इबोला रोग जो फैला था उसके मामले सामने आने के बाद डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया? World health, world health organisation ने क्या किया? अंतरराष्ट्रीय चिंता वाली सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात स्थिति घोषित कर दी, जिसे अपन बोलते हैं public health emergency for international concern.
चलिए इसके बाद बात करते हैं जून 2019 में केरल के एर्नाकुलम जिले में निपाह वायरस चमगादड़। तो देखिए श्रीलंका को खसरा मुक्त किया, कांगो में इबोला मिला, निपाह वायरस की पुष्टि केरल में की गई जून 2019 में। अगर निपाह वायरस की बात करें तो निपाह वायरस की पहचान सबसे प्रथम उन्नीस में मलेशिया में की गई थी, ठीक है। मंकी फॉक्स से आप समझ पा रहे होंगे सिंगापुर में इसकी पुष्टि की गई है। सिंगापुर में एक आपका <clears throat> नाइजीरिया व्यक्ति था, उससे ऊपर एक पुष्टि की गई है कि मंकी फॉक्स वायरस है 9 मई 2019 को। और मंकी फॉक्स की अगर बात करें तो ये भी पहला कांगो में ही लोकतांत्रिक गणराज्य में किसी मानव को इस रोग की मामला देखने को मिला था। और ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है 23 अप्रैल 2019 वाला, क्योंकि विश्व में मलेरिया का पहला टीका लग गया है भैया कहाँ, मलावी अफ्रीका में। भारत विश्व मलावी में विश्व में मलेरिया के पहले टीके को लॉन्च कर दिया गया। आरटीएसएस नामक यह टीका, मॉस्कोरिक्स, कोलंबो घोषणा, कोलंबो घोषणा याद रखना है, 24 अक्टूबर को कोलंबो घोषणा की गई थी। ये किससे संबंधित है? सतत नाइट्रोजन प्रबंधन से, सिर्फ इतना याद रखना। एमओ की अगर बात करें तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन से उन्नीस सौ सतासी, केजी की बात करें तो क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे, सिर्फ इतना। और उसके बाद आपका कोलंबो घोषणा पत्र भी जो सतत नाइट्रोजन विकास से संबंधित है, नाइट्रोजन कचरे को आधा करना है। इसमें टारगेट रखा गया है कि 2030 तक क्या करना है, नाइट्रोजन कचरे को आधा करने का लक्ष्य रखा गया है। जयपुर विश्व विरासत सूची में स्थल हो गया, याद रखना है ये। सागर मैत्री किस किस के मध्य होता है भैया बताओ? सागर मैत्री <clears throat> मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, सागर मैत्री किन के मध्य हुआ। लेकिन ये दक्षिण पूर्वी में सही मिशन है। चलिए आगे बात करते हैं, विश्व धरोहर सूची की बात करते हैं तो यह विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाला भारत का अड़तीसवां शहर हो गया है। और तीस जो अपनी तैंतालीसवीं बैठक हुई थी किसकी, यूनेस्को की, यूनेस्को की फोर्टी थर्ड बैठक हुई थी, फोर्टी थर्ड में वार्षिक सत्र में जो आपका अजरबैजान की राजधानी बाकू में हुआ था, उसमें इसको शामिल किया गया और यह अड़तीसवां शहर बन गया है। और इससे पहले किसको शामिल किया गया था, मुंबई को। मुंबई के आपको याद हो अगर दो चीजें शामिल की गई थी, तीन, विक्टोरियन गोथिक आर्ट डेको शैलियों के भवनों को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। तो वर्तमान में इनकी संख्या कितनी हो गई, अड़तीस हो गई। सिर्फ इतना आपको याद रखना है। चलिए आगे बात करते हैं, भारत में जीआई टैग, मध्य प्रदेश में जीआई टैगों की संख्या भी याद रखनी है, छह है। चर्चित व्यक्तियों की बात करते हैं। चर्चित व्यक्तियों में देखो एक बात बताएं, मैंने और भी बहुत इंपॉर्टेंट चर्चित व्यक्ति हैं, तो चर्चित व्यक्ति और भी हैं, ठीक है, तो उनमें आपको नहीं लिखाया कि जैसे आ, और भी इंपॉर्टेंट जैसे सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं तो वो मैंने अलग लिखवा दिए, वो वहां आपको लिखवा दिए गए हैं, ठीक है। इसके बाद आपके ए के मित्तल जी हैं तो इनको कवर नहीं कराया गया है, जो इंपॉर्टेंट है उनको कवर करा दिया गया है। चंद्रिमा शाह, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी I N S A, I N S A, की पहली महिला अध्यक्ष हैं, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अंशुला कांत, वर्ल्ड बैंक की सीएफओ है, ये सीएफओ है, सीईओ नहीं है, ठीक है, अंशुला कांत। इसके बाद बात करते हैं ओम बिरला की, सत्तरवीं लोकसभा अध्यक्ष में राजस्थान कोटा से हैं। पिनाकी चंद्र घोष की अगर बात करें तो भारत के प्रथम लोकपाल 23 मार्च 2019 को, इनकी डेट भी याद रखनी है, 23 मार्च 2019 को। इनकी अवधि की बात करें तो पाँच वर्ष सत्तर वर्ष, पाँच वर्ष और सत्तर वर्ष जो पहले हो जाए। शक्तिकांत दास की अगर बात करते हैं तो पच्चीसवें रिजर्व बैंक के गवर्नर ये बनाए गए शक्तिकांत दास। सुनील अरोड़ा, अरोड़ा जी हैं तो अरोड़ा जी मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। अरोड़ा तो क्या बोले, चुनाव में रोड़ा ना पड़े तो इसलिए सुनील अरोड़ा। अरविंद सिंह की बात करें तो airport authority of India AAI के अध्यक्ष बनाए गए। Sukhbir Singh Sandhu NHAI national highway authority के अध्यक्ष बने हैं सुखबीर सिंह संधू जी। पंकज कुमार की बात करें तो यूआईडीएआई के नए सीईओ सीईओ बने हैं। बिपिन रावत चीफ ऑफ, याद रखना बिपिन रावत हट चुके हैं थल सेना से, तो chief of staff chief of staff committee के अध्यक्ष हैं, ठीक है। मनोज मुकुंद नरवणे ये थल सेना के भी बन गए हैं। चलो, कुलदीप सिंह धतवालिया पीआईबी के वन, पीआईबी इंपॉर्टेंट है, प्रेस इंडिया ब्यूरो, तो कुलदीप सिंह धतवालिया इसके अध्यक्ष हैं। करमबीर सिंह नौसेना प्रमुख बना गए। गौरी सावंत, देख ये बहुत इंपॉर्टेंट है, गौरी सावंत देश की पहली महिला ट्रांसजेंडर चुनाव एम्बेसडर नियुक्त की गई हैं, देश की पहली ट्रांसजेंडर चुनाव एम्बेसडर नियुक्त की गई हैं। आगे बात करते हैं सुनील चंद्रा की। सुनील चंद्रा जी के बारे में बात करते हैं तो ये चुनाव आयुक्त हैं वर्तमान में। ऋषि कुमार शुक्ला की बात करते हैं तो सीबीआई के नए निदेशक हैं। विनोद कुमार यादव, याद रखना अश्विनी लोहानी अब नहीं है, अश्विनी लोहानी अब नहीं है, तो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? विनोद कुमार यादव। सुशील सुधीर भार्गव की बात करें तो नए मुख्य सूचना आयुक्त हैं इस समय। आरती छाबड़ा श्रीवास्तव याद रखना है सेबी की पहली पूर्णकालिक सतर्कता अधिकारी हैं। विराट कोहली को पेटा 2019 पर्सन ऑफ the year दिया गया है। दीपक पादु दीपिका पादुकोण और पीवी सिंधु को भारत की लक्ष्मी पहल के भारत की लक्ष्मी पहल के ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं ए एस किरण कुमार, ठीक है, और नरेंद्र मोदी जी को तो आपको पता है यू नौ अवार्ड मिल चुके हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो यूएई का इस बार जो मिला है जायद जायद पुरस्कार 2014 से नहीं रहना है, जायद पुरस्कार याद रखना है। ए एस किरण कुमार को याद रखना है, के सिवन अलग है, के सिवन को एपीजे मिला है और ए एस किरण कुमार को आपको इसरो के पूर्व अध्यक्ष हैं, ये याद रखना है, जिनको फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। पीवी सिंधु के बारे में याद रखना है, पीवी सिंधु के बारे में अगर आपको बताए तो तेजस से उड़ान भरने वाली पहली भारतीय महिला और वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड पदक भी जीतने वाली पहली महिला। 2019 में उन्होंने गोल्ड जीता, 2013-14 में कांस्य, 17-18 में सिल्वर और 2019 में गोल्ड जीता। आर जी के आर बी ये सब आप देख लेंगे एक बार। सुमन राव की अगर बात करें तो सुमन राव बहुत इंपॉर्टेंट है। सुमन राव की अगर बात करें तो छप्पनवीं फेमिना मिस इंडिया आपकी सुमन राव बनती हैं। क्रिस्टियाने लगार्ड की बात करें तो यूरोप के केंद्रीय बैंक की अध्यक्ष है, बन गई है ये। पहले ये क्या थी, आईएमएफ की प्रबंध पद की निदेशक थी, लेकिन अब प्रबंध निर्देशक के पद पर थी, प्रबंध नहीं थी, प्रबंध निर्देशक के पद से इस्तीफा दिया है इन्होंने, ठीक है।
और इसकी जगह जब कौन बन जाएगा, आईएमएफ का प्रबंध निर्देशक कौन बन गया, क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, जो आपकी कहाँ की हैं, बुल्गारिया की हैं, बुल्गारिया की। चलिए सचिन तेंदुलकर की अगर बात करें तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले छठवें खिलाड़ी हैं। तो पहले पांच कौन थे, सुनील गावस्कर, बिशन सिंह बेदी, कपिल देव, अनिल कुंबले और राहुल द्रविड़। रोहित शर्मा की बात कर ले तो किसी वर्ल्ड कप में पांच शतक लगाने वाले एकमात्र खिलाड़ी यही हैं। अधीर रंजन चौधरी लोक लेखा समिति के अध्यक्ष भी बन गए हैं। चलिए कुमार संगकारा की बात करते हैं तो एमसीसी के नए अध्यक्ष गैर यूरोपीय हैं। ये एमसीसी के नए अध्यक्ष हैं, गैर गैर यूरोपीय बने, पहले गैर यूरोपीय। निधन जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही निधन आपको याद रखने हैं, बाकी कुछ नहीं। अटल बिहारी वाजपेयी 16 अगस्त 2000, ये गलत लिखा है, अटल बिहारी वाजपेयी का थोड़ी, अटल बिहारी वाजपेयी तो 16 अगस्त 2018 में गए थे, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी का लिख लीजिए, अरुण जेटली का बाद में बताएंगे। तो अटल बिहारी वाजपेयी का 16 अगस्त 2018। शीला दीक्षित की बात कर लेते, सबसे इंपॉर्टेंट जो पढ़ना है वो 20 जुलाई 2019। सुषमा स्वराज की 6 अगस्त 2019, बाबूलाल गौर 21 अगस्त 2019, अरुण जेटली के 24 अगस्त 2019। इनकी एक कविता भी इंपॉर्टेंट है, अंधेरे से उजाले की ओर। और मनोहर पर्रिकर 17 मार्च 2019। देखिए इतने सारे थे, मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट लिया, अभी बता दिया। अटल बिहारी वाजपेयी सही लिखा है 16 अगस्त 2018, शीला दीक्षित 20 जुलाई 2019, ठीक है, सुषमा स्वराज 6 अगस्त, बाबूलाल गौर 21 अगस्त, अरुण जेटली 24 अगस्त, मनोहर पर्रिकर 17 मार्च, कृष्णा सोबती 25 जनवरी, क्योंकि इन्हें तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, हिंदी की है इसलिए इंपॉर्टेंट है। और नीलम शर्मा दूरदर्शन की 17 अगस्त 2019, कैलाश जोशी याद रखना 24 नवंबर 2019। सिर्फ इतने ही आपको व्यक्ति याद रखने जो निधन हो चुके हैं। बात करते हैं पुरस्कार की। पुरस्कार की अगर बात करते हैं तो देखिए ट्रिक के माध्यम से मैंने पुरस्कार आपको पूरे बताए हैं, जो मैंने इसका पीडीएफ भी है वो मैंने पेड ग्रुप में अवेलेबल करा दिया है, ठीक है। चलिए बात करते हैं पुरस्कारों की। तो पुरस्कारों में सबसे पहले आपको याद रखना है चिकित्सा के पुरस्कार। अगर आपने रेड क्लिफ लाइन देखी हो तो विलियम रेड क्लिफ उनका नाम था, ऐसे इस तरह से याद करना हो ग्रेग। तो तीन आपके नाम ये मिल जाएंगे। भौतिकी की बात करें तो जेम्स ने, ये ट्रिक है, जेम्स ने भूमि के अंदर एक लॉज बनाकर क्या कर दिया, मिसाल कायम कर दी। तो जेम्स पीबल्स हो गए, जेम्स और क्यूलोज मतलब हो गए डिडियर क्यूलोज, और मिसाल कायम यानी मिशेल मेयर। तो जेम्स ने भूमि के अंदर क्यूलोज बनाकर मिसाल कायम कर दी। रसभरी अकीरा ने जॉन स्टेनली को प्रपोज किया रसायन, तो रसभरी यानी रसायन, अकीरा यानी अकीरा, जॉन स्टैनली। साहित्य की बात करें तो ओल्गा ने साहित्य के क्षेत्र में पीटर से हैंडशेक किया। तो ओल्गा को 2018 का दिया गया था क्योंकि 2018 में कोई भी नोबेल पुरस्कार नहीं दिए गए साहित्य के। इसके बाद बात करते हैं पीटर हैंडशेक, तो 2019 में दिए गए। शांति का आपको पता ही है, अली अबी अहमद अली इथोपिया के हैं, ये तंदुरुस्त अली शांत स्वभाव के हैं। अर्थशास्त्र का बात करें तो अभिजीत और उसकी उनकी पत्नी इश्तर ने अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में माइकल से बात करी तो माइकल केमर। चलिए इसके बाद बात करते हैं रमन मैग्सेसे अवार्ड रवीश कुमार को दिया गया है, शरद जोशी अवार्ड भी मिला है और गौरी लंकेश अवार्ड भी इनको मिला है। चलिए ज्ञानपीठ पुरस्कार की अगर बात करते हैं तो पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार अक्युतम अच्युतम मलयालम के हैं 2019 में। 2018 में आपको चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है अमिताभ घोष को। तिरपनवा जैसा कि हमने बताया था जो इनकी निधन हो गया कृष्णा सोबती जी को मिला था, जनवरी में इनका निधन हुआ था।
फर्स्ट है जी शंकर क्रूप। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा जो अवार्ड दिए जाते हैं, व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान। सरस्वती सम्मान उन्नीस सौ इक्यानवे में, व्यास सम्मान उन्नीस सौ बानवे के तहत दिया जाता है, ठीक है। तो इस बार जो सरस्वती सम्मान दिया गया अट्ठाईसवां वो दिया गया के शिवा रेड्डी को, और उनतीसवां जो दिया गया है वो दिया गया है नासिरा शर्मा को, कागज की नाव के लिए दिया गया है। बुकर प्राइस और the man Booker एक साथ लिखे हैं देखो मैंने, गलती ना हो। मैन यानी जो लेडीज होती हैं वो क्या करती है, उलारती मचाती हैं आदमी को लेके, तो धोखा उलारती, ठीक है। बुकर प्राइस की अगर बात करें तो मार्गरेट एटवुड और बेर्नाडाइन एवरेस्टा। अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार ये दोनों याद रखने और राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2019 जिसे वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार और राइट लाइवलीहुड पुरस्कार ग्रेटा थुनबर्ग को, इन्होंने फिर अपना नाम बदल दिया था, ट्विटर पर शरण कर दिया था। मिस यूनिवर्स 2019 और मिस वर्ल्ड दो ही याद करनी है। मिस यूनिवर्स अभी तक साथ रह चुकी हैं, पहली रीता फारिया और सुष्मिता सेन, और अभी भारत की जो उन्होंने नेतृत्व किया था वो थी वर्तिका सिंह, और जो मिस वर्ल्ड में सुषमा सुमन राव ने। तो मिस वर्ल्ड कौन बना है? टोनी एन सिंह, ठीक है। जोजी बिनी तुजी तुजी ये साउथ अफ्रीका की थी, ये जमैका की थी। एबल पुरस्कार जिसे अपन गणित का नोबेल पुरस्कार कहते हैं, पहली भारतीय, पहली महिला है, सॉरी महिला भारतीय नहीं है, करेन केसकुल्ला, ठीक है। तो गणित के क्षेत्र में करें कुल्ला पहली महिला। इकतीसवां इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार चंडी प्रसाद जी को मिला है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के शिवन को मिला है, इसरो चीफ है, तमिलनाडु सरकार का अवार्ड है। चमेली देवी जैन फाउंडेशन 2018 के लिए जो पत्रकारिता के क्षेत्र में मीडिया फाउंडेशन के द्वारा बीसी सम्मानदाता प्रियंका दुबे को दिया गया। पहला विश्व कृषि पुरस्कार 2018 एम एस स्वामीनाथन को दिया गया। गांधी शांति पुरस्कार की अगर बात करें तो तीन साल के 2015 से लेकर अठारह तक के डिस्ट्रीब्यूट कर दिए इकट्ठे। तो 2016 का अक्षय पात्र फाउंडेशन और सुलभ इंटरनेशनल को एक साथ, 2017 एकल अभियान ट्रस्ट को, और 2018 के लिए डब्ल्यू एच ए के सद्भावना दूत योहेही ससकावा। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 के लिए चित्रा मुदगल को पोस्ट बॉक्स दो सौ तीन नाला सोपारा साहित्य अकादमी पुरस्कार। दादा साहेब पुरस्कार की अगर बात करें तो पचासवां दिया गया है 2018 में अमिताभ बच्चन को, उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री, 2001 में पद्म भूषण, 2005 में पद्म विभूषण। मध्य प्रदेश राष्ट्रीय किशोर सम्मान ये बहुत गलत हो रहा है लोगों का, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। 2017 में प्रियदर्शन, 2018 में वहीदा रहमान को। नरेंद्र मोदी के अवार्ड की बात कर ले तो जो इंपॉर्टेंट पढ़ लें, टोटल नौ दिए गए हैं जो जब से कार्यकाल है 2014 से। Champions of the earth award UN का सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार अक्टूबर में मिला था। सियोल शांति पुरस्कार भी 2018 में पहले भारतीय मोदी हैं ये। और द ऑर्डर ऑफ जायद 2018 में यूएई का सर्वोच्च सम्मान है 4 अप्रैल 2019 को। खेल अवार्ड की बात कर लेते हैं 2016-17, 17-18 के लिए कर्नल सी के नायडू कप याद कर लेते हैं। तो 2016-17 के लिए पंकज राय को दिया गया और 2017-18 के लिए आयुष्मान अंशुमान गायकवाड़ को दिया गया। पॉली उमरीगर अवार्ड दोनों याद रख लेना कि ये किसको दिया गया है, दोनों 16-17, 17-18 विराट कोहली को। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय महिला खिलाड़ी की अगर क्रिकेटर की बात करें तो 2016-17 के लिए सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर और 2017-18 के लिए स्मृति मंधाना के लिए। बात करते हैं इसी के तहत आईसीसी अवार्ड की।
तो आईसीसी अवार्ड अगर देखें तो क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसको दिया गया है? जिसको sir gross Garfield Sobers trophy Virat Kohli को, लेकिन महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर की बात करें तो Smriti Mandhana. ODI test cricketer, ODI cricketer of the year और टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर दोनों ही किसको मिले? विराट कोहली को। और ICC emerging cricketer of the year Rishabh Pant और ICC umpire of the year Kumar Dharmasena Sri Lanka के। बैलन डी और पुरस्कार याद रखना है, ये लुका मैड्रिक को इस बार मिला है, ठीक है ना, आप लगा दो फिर मेसी ऐसी तो गलत हो जाए, तो लुका मैड्रिक क्रोएशिया के हैं, जबकि सर्वश्रेष्ठ महिला आपकी एडा हेगेरबर्ग नॉर्वे की हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं फिल्म पुरस्कार की। देखिए फिल्म पुरस्कार सिर्फ इतने में खत्म कर दिया हमने। फिल्म पुरस्कार बात करते हैं, देखिए <clears throat> आईफा याद रखना है, आईफा, आईफा का फुल फॉर्म है अंतरराष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी। तो जो इस बार दिया गया है वो है आपका बीसवां, आईफा है बीसवां। तो आईफा को साथ में लेना है और चौसठवां फिल्म फेयर साथ में लेना है, सब याद हो जाएगा। देखते हैं सर्वश्रेष्ठ फिल्म, देखो यहां भी राजी यहां भी राजी, दोनों राजी, तो फिर क्या हो गया, आईफा का फिल्म फेयर हो गया। चलिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यहाँ पे राघवन है अंधाधुन के लिए और यहाँ पे मेघना गुलजार है राजी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता देखो दोनों में याद रखना है, यहाँ पे रणवीर सिंह है पद्मावत के लिए और यहाँ पे रणबीर कपूर है संजू के लिए। और अभिनेत्री दोनों में सेम है, आलिया भट्ट आलिया भट्ट। वहीं छियासठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की बात करें तो फिल्म है हिल्लोरो, हिल्लोरो गुजराती की है, आदित्य धर उरी के लिए है, आयुष्मान खुराना और विक्की कौशल को संयुक्त रूप से अभिनेता बनाया गया और कीर्ति सुरेश आपकी अभिनेत्री है। भारत का पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की अगर बात करें, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसका जो थीम था इस बार एक भारत श्रेष्ठ भारत। Life time achievement award जो पूरा मतलब जिंदगी भर अपना इन्होंने योगदान दिया, श्रीदेवी मरणोपरांत मिला। सिनेमा में जो पचास वर्ष के उत्कृष्ट होने के योगदान के लिए जो अवार्ड दिया गया वो हेमा मालिनी को दिया गया है। इसके बाद आर डी बर्मन पुरस्कार नीलाद्री शर्मा को, और एक और अवार्ड अलग से चलता है, ये इनका नहीं है, द गोल्डन ड्रैगन अवार्ड 2019 किसको दिया गया है? द गोल्डन ड्रैगन अवार्ड दिया गया सिनेमा के क्षेत्र में नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। और इसके बाद आपको देखिए बाफ्टा आफ्टा जिसको पढ़ना है वो पढ़ता रहे, सिर्फ हमने इक्यानवे ऑस्कर कवर कराया है, जिसमें बुक फिल्म याद रखनी है वो आपकी ग्रीन बुक। अभिनेता रामी मालिक, अभिनेत्री ओलिविया कॉलमैन, निर्देशक अल्फांसो क्यूरोन, जिसको पढ़ना है वो पढ़ सकता है। पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ आपको यही देखनी है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट तो पुस्तक आपको पता नहीं है कौन सी, exam warriors नरेंद्र Modi. The collision years उन्नीस सौ छियानवे से 2022 यूपीपीसीएस पूछ चुका है, तो क्या मध्य प्रदेश नहीं पूछ सकता? बिल्कुल पूछ सकता है। Pranab Mukherjee, Indian after Gandhi Ramachandran Guha, hit refresh Satya Nadella, India priorities for the future Bimal Jalan, what happened क्या हुआ, nothing Hillary Clinton Clinton, I do what I do third pillar दोनों ही रघुराम राजन की इंपॉर्टेंट है। पी चिदम्बरम की तो किताबें रट लेना। Speaking truth to power, fearless in opposition और अनडॉन्टेड यानी saving the ideas of India, P Chidambaram की तीनों किताबें हैं। हाउ टू गेट रिच, मैं कैसे अमीर बनूं, Donald Trump. Collective choice and social welfare ये अमर्त्य सेन की है। दिल्ली मेरी दिल्ली बिफोर एंड आफ्टर उन्नीस सौ अंठानवे Sheila Dikshit. Revolution Emmanuel Macron की है। चिरवेते चिरवेती राम नायक की है। और changing India Manmohan Singh. India in distress Mamata Banerjee. Century is not enough, a century, एक century is not enough, century is not enough, ये किसकी है? ये सौरव गांगुली जी की भैया की है, जो अपने अध्यक्ष हैं इस समय बीसीसीआई के। The monk who became the chief minister, क्या बात है, शांतनु गुप्ता की है। The monk who became chief minister. Court of India past to present Ranjan Gogoi. India positive Chetan Bhagat. The studies in Kashmir history of politics Kashinath Pandit. The accidental prime minister Sanjay Baru. सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है। बात कर लेते हैं कुछ समितियों की जो इंपॉर्टेंट है आज के लिए, आपके लिए। संजय मित्रा समिति, तीन समिति, तीन सदस्यीय समिति जम्मू एंड कश्मीर की परिसंपत्तियों एवं दायित्वों के दोनों केंद्र शासित क्षेत्रों में विभाजन हेतु संजय मित्रा समिति। आगे बात करते हैं डॉक्टर कस्तूरी रंगन समिति। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रारूप तैयार करने हेतु गठित की गई कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में समिति। इसके बाद बात करते हैं यूके सिन्हा समिति। एमएसएमई सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योगों के फ्रेमवर्क की समीक्षा हेतु गठित की गई समिति यूके सिन्हा समिति। अब देखिए कुछ लोग कहेंगे सर आप गुटखा खा के बना रहे हैं। अरे सर मैं आपका मनोरंजन करा रहा हूं कि आपको याद हो जाए, बोरियत ना हो। संजय मित्रा जे एंड के परिसंपत्ति एवं दायित्वों के दोनों केंद्र शासित प्रदेशों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट। डॉक्टर कस्तूरी रंगन, यूके सिन्हा समिति, सुभाष चंद्र गर्ग। याद रखना गर्ग साहब, याद रखना भारत के निजी डिजिटल मुद्रा को रोकने के प्रतिबंध। डिजिटल मुद्रा यानी क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन को रोकने के लिए इन्होंने ही बोला था, समिति गठित की गई थी। बिमल जालन समिति, विशेष परिस्थिति में केंद्र सरकार को अंतरिम लाभांश हस्तांतरित करने के सुझाव दिया गया बिमल जालन समिति के द्वारा। बिल्कुल 100% ये याद रख लेना, 1.76 लाख करोड़ रुपए याद आया। इशरात हुसैन समिति सोशल स्टॉक एक्सचेंज हेतु नियमों के सुझाव के लिए समिति बनी गई थी। ए के माथुर समिति सातवें वेतन आयोग के लिए। मिहिर सहाय समिति की अगर बात करें तो राष्ट्रीय जल नीति का मसौदा तैयार करने के लिए 2024 तक सभी को जल मुहैया कराने का मिशन मिहिर सहाय समिति। मध्य प्रदेश पहला राज्य बन गया है। दुबे समिति असंगठित क्षेत्र हेतु पेंशन योजना असंगठित क्षेत्र हेतु पेंशन योजना। केलकर समिति की अगर बात करें तो कर संरचना की बात करते हैं, कर संरचना सुधार जीएसटी की। कोठारी आयोग की अगर बात करें तो कोठारी आयोग भारत के शैक्षणिक क्षेत्र में सभी पहलुओं पर विचार करने के लिए कोठारी आयोग बनाया गया था। एम बी शाह कमेटी की अगर बात करें तो विदेशों में जमा काले धन की जांच करने हेतु एम बी शाह समिति, मीरा सेठ समिति हस्तकरघा के लिए, नचिकेता मोर समिति छोटे व्यवसाय और कम आय वाले परिवारों को वित्तीय सेवा से जोड़ने के लिए, नरसिम्हन समिति बैंकिंग सुधार क्षेत्र से, राजा चेलैया कर, के संथानम समिति सीबीआई और नंदन नीलकणी आपकी डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए, नानावटी मेहता जरूर याद रखना क्योंकि गुजरात दंगों में जो क्लीन चिट दे दी नरेंद्र मोदी को 2002 में, उसमें नानावटी मेहता समिति का गठन किया गया था। तो इस तरह से आपका ये पूरा फैक्ट क्लियर करा दिया गया। अब कुछ फैक्ट बचते हैं जिनको मैं सिर्फ पढ़ते जाऊंगा, तो वो आप एक बार देख लीजिए फैक्टों को। चलिए अब बात करते हैं फैक्टों की। जोको विडोडो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त हुए। इसी तरह से भाई आज के समाचार भी समाप्त अभी नहीं हुए। बोरिस जॉनसन की अगर बात करें, कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बोरिस जॉनसन ब्रिटेन के कंजर्वेटिव पार्टी के पीएम बने थे। मार्गरेट के बाद भैया इस्तीफा दे दिया थेरेसा जय चले हम। तो बोरिस जॉनसन ब्रिटेन के कंजर्वेटिव पार्टी के पीएम। अंतरिक्ष में भारत का पहला स्टेशन 2030 तक प्रतिस्थापित करने की बात करी जा रही है। लिब्रा ब्रानी लिब्रा फेसबुक द्वारा जारी क्रिप्टो करेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, फेसबुक द्वारा जारी क्रिप्टो करेंसी लिब्रा। ऑपरेशन बंदर 26 फरवरी 2019 पाक स्थित बालाकोट में, सबसे इंपॉर्टेंट है ऑपरेशन बंदर। ऑपरेशन बंदर की बात करें अगर, देखो भैया कोई अगर हंस रहा हो तो हंसना बिल्कुल बिल्कुल, अरे करंट है ये यार, करंट में जब तक तुम्हें करंट ना लगे ना, जब तक मजा ही नहीं। तो भैया 26 फरवरी 2019 पाक स्थित बालाकोट में वैश्विक आतंकवाद संगठन जैश ए मोहम्मद के प्रशिक्षण केंद्र को ध्वस्त, द्वितीय सर्जिकल स्ट्राइक जिसे बोला गया। तो भैया आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताएं कि पहली सर्जिकल स्ट्राइक कब की गई थी और उस समय रक्षा मंत्री कौन थे। 14 फरवरी को पुलवामा अटैक हुआ था जिसमें अपने 44 जवान शहीद हो गए थे, बहुत दुखद घटना हुई थी वो तो। Aditya L one, L one लग गए। सूर्य के परिमंडल के अध्ययन हेतु भारत का सौर मिशन 2020 प्रस्तावित। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना 1 जून 2020 से लागू होगी। अब कुछ कहेंगे सर ये तो लागू हो गई, भैया मेरे 30 जून 2019 से लागू तो हो गई, लेकिन संपूर्ण भारत पर लागू होगी 1 जून 2020 से। 2022 तक देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का पीएम का लक्ष्य। पीएम यानी एमपी सर, पीएम यानी सर प्रधान नरेंद्र मोदी जी। कतर भैया ओपेक के बाहर हो गया है, ओपेक जो सदस्य देश होते हैं पेट्रोलियम वाले उनसे ये बाहर हो चुका है। यूनेस्को की सदस्यता त्याग दी, किसने त्याग दी? इजराइल और यूएसए ने संयुक्त रूप से यूनेस्को की सदस्यता को त्याग दिया। आईएमएफ की पहली महिला अर्थशास्त्री Geeta Gopinath. One family one job, क्या बात है। सिक्किम।
ये दोनों मूवमेंट जरूर याद कर लेना, येलो वेस्ट आंदोलन और अम्ब्रेला आंदोलन, येलो वेस्ट आंदोलन और अम्ब्रेला, अम्ब्रेला आंदोलन। चलिए बात करते हैं आगे। पहला संयुक्त राष्ट्र शिक्षा दिवस कब मनाया गया? 24 जनवरी को। ट्रेन 18 इंडिया का नाम बदलकर वंदे भारत एक्सप्रेस कर दिया। पाकिस्तान गन्ने को राष्ट्रीय पेय घोषित कर दिया। नर्तकी नटराज याद रखना पद्म, पद्मश्री से सम्मानित प्रथम ट्रांसजेंडर। सुमन कुमारी पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला जज। रोज द्वीप, नील द्वीप और हैवलॉक द्वीप। रोस आ गया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नील पड़ गया शरीर, जब आप मर जाते हो तो नीला पड़ जाता है शहीद द्वीप। और हैवलॉक स्वराज लॉक कर दिया, स्वराज पे लॉक कर दें। अबेर, अबेर एक मुद्रा चालू की गई है, अबेर। संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब के दोनों ने साझा रूप से एक मुद्रा शुरू की जिसका नाम है अबेर। मिताली राज 200 अंतरराष्ट्रीय एक दिवसीय ओडीआई पहली महिला है। सेंटिनल जनजाति इंपॉर्टेंट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में निवास करती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वाराणसी में क्या हुआ कि डीजल से इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में परिवर्तित पहले ट्विन इंजन का अनावरण 14 फरवरी 2019 क्यों इंपॉर्टेंट था, ये बताया था ऊपर। सीआरपीएफ के 44 जवानों को शहीद हो गए थे यहाँ पे। एमपी के भोपाल उन्यासी में भारतीय राष्ट्रीय इतिहास कांग्रेस का आयोजन। डीवीसीसीआई का लोकपाल, प्रथम लोकपाल किसे नियुक्त किया? डी के जैन को। राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहां बना है अभी? नई दिल्ली में बना है। अफगानिस्तान 2020 क्रिकेट में सबसे ज्यादा स्कोर बनाने वाली टीम बन गई है 278। चागोस द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट है, यूके और मॉरिशस के बीच विवादित रहा है ये। डिएगो गार्सिया। विशाखापट्टनम दक्षिण भारतीय रेलवे जोन का मुख्यालय, एटीन्थ मुख्यालय। ग्वालियर की अगर बात करें तो दिव्यांगजनों के लिए खेल केंद्र खोलने का प्रस्ताव। भगवान लाल साइनी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के चेयरमैन भगवान लाल साइनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल दिमाग में बिठा लें। सऊदी अरब की बात करें, सिपरी की नवीनतम आंकड़ों के विश्व का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश। भारत में होगा फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2020। गौरी सावंत भारत का प्रथम ट्रांसजेंडर चुनाव एम्बेसडर, पहले भी बताया फिर से बताया। गोलन पहाड़ियां, तो गोलन पहाड़ियों की बात करें तो सीरिया और इजराइल के मध्य का क्षेत्र। मॉकडिंग या याद रखना, मॉकडिंग क्रिकेट से शब्द है, शब्दावलियां है ये, बहुत इंपॉर्टेंट शब्दावली है मॉकडिंग। इसमें यह होता है कि जब बॉलर नॉन स्ट्राइकर बल्लेबाज को रन आउट, सिर्फ एक बात में आप समझ जाइए। चलिए आगे बात करते हैं, भारत अफ्रीका कृषि व ग्रामीण विकास संस्थान का स्थापना कहाँ की गई? आइए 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 आरडी मलावी में। चलिए, विश्व का पहला 5G coverage जिला हांगचाऊ चीन, चाऊ चाऊ हांगचाऊ चीन, भारत का पहला 5G coverage. ठीक है, भारत की पहली कार्बन सकारात्मक बस्ती मणिपुर का फायंग गांव। इसके बाद बात करते हैं, <clears throat> देखिए भैया, बेरेसीट स्पेसक्राफ्ट किसका है? याद रखना ये स्पेसक्राफ्ट किसका है जो फेल हो गया था, इसराइल का है।
गुरुग्राम हरियाणा भारत के पहले वाटर पार्क का उद्घाटन किया गया। ठीक है, लर्निंग कॉइन, लर्निंग कॉइन आपकी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक के द्वारा शुरू किया गया एक प्रोजेक्ट है लर्निंग कॉइन। होप प्रोब संयुक्त अरब अमीरात का अंतरिक्ष मिशन है होप प्रोब। शारजाह यूएई विश्व पुस्तक राजधानी 2020 और कुआलालंपुर मलेशिया 2020 के लिए। चलिए इसके बाद बात करते हैं मेरा इंडिया अभियान, भारत के लिए मलेरिया उन्मूलन 2030 तक का टारगेट रखा है मेरा इंडिया अभियान। मामलुह गुफा भारत के मेघालय में है, इरिडियम धातु के लिए अभी चर्चा में रही थी, जीएसआई ने इसको चर्चा में दिया था। जूलियन असांजे विकीलीक्स के संस्थापक थे जिन्हें 50 सप्ताह जेल हो गई थी, ऑस्ट्रेलिया के हैं। M Jayshree Vyas Bombay stock exchange की प्रथम स्वतंत्र महानिदेशक। यूके जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला पहला विश्व का पहला देश और दूसरा है आयरलैंड। जीएस लक्ष्मी आईसीसी का द्वारा भारत की पहली महिला रेफरी कौन है? जीएस लक्ष्मी। केरल की बात करें तो मसाला बॉन्ड जारी करने वाला पहला देश राज्य। चंद्राणी मुर्मू भारतीय इतिहास का सबसे युवा लोक लोकसभा सांसद, सबसे युवा लोकसभा सांसद हैं ये। ऑपरेशन सनराइज भारत म्यांमार के बीच में है। ऑपरेशन संकल्प भारतीय नौसेना के फारस की खाड़ी में भारतीय समुद्री जहाजों की सुरक्षा के लिए शुरू किया गया था ये। रामदेव की पुस्तक याद रखना है my life my mission. Gwalior airbase में जो अभी कारगिल की 26वीं वर्षगांठ मनाई गई थी, याद रखना है 26 जुलाई को कारगिल दिवस मनाते हैं, तो भारतीय वायुसेना ने कारगिल युद्ध की बीसवीं वर्षगांठ ग्वालियर एयरबेस में मनाई थी। पांच उप मुख्यमंत्री और बना देते भैया, सभी जो कैबिनेट मंत्री सबको मुख्यमंत्री बना देते, इनके पिताजी का कहा जा रहा। बनाने वाला एकमात्र भारतीय राज्य आंध्र प्रदेश, और स्थानीय युवाओं के लिए 75% नौकरी आरक्षित करने वाला भी देश का पहला राज्य। मध्य प्रदेश ने कितना करा? 70%। डिजिटल उड़ान, रिलायंस जियो और फेसबुक के द्वारा डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए एक अभियान की शुरुआत की गई। सहबीज ब्रांड, एमपी ने सहबीज ब्रांड से बीजों को उत्पादन करने की एक निर्णय लिया। ग्रीन टैक्स फ्रांस ने लगाया है, तो <clears throat> हवाई जहाज के टिकट पर 2020 से ग्रीन टैक्स लगाने का निर्णय। बाईजूस, बाईजू याद रखना है, भारतीय क्रिकेट टीम की स्पॉन्सर बनेगी। सुपारको पाकिस्तान की अंतरिक्ष एजेंसी, कौन सी? सुपारको, आ जाओ पार लें। उरकुंड सॉफ्टवेयर, उरकुंड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये साहित्यिक चोरी विशेष विरोधी सॉफ्टवेयर है। तेरह अठारह भाषाओं में 2021 की जनगणना और 2011 की हुई थी 16 भाषाओं में, 18 भाषाओं में। काजिन सारा झील इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नेपाल में खोजी गई, हो सकता है सबसे विश्व की ऊंची भी हो जाए, अभी हुई नहीं है। राजस्थान जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति घोषित करने वाला पहला राज्य। हैदराबाद भारत का पहला निजी अंतरिक्ष विज्ञान संग्रहालय हैदराबाद में बनेगा। रूस की अगर बात करें तो विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु ऊर्जा प्लांट 1.76 लाख करोड़ आरबीआई द्वारा भारत सरकार को दिया गया। विभिन्न समिति। गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर नागपुर। दीपा मलिक आरजीकेआर प्राप्त करने वाली पहली महिला athlete, para athlete. Karnam Malleswari RGKR प्राप्त करने वाली पहली महिला एथलीट। अंबिकापुर की अगर बात करें छत्तीसगढ़ भारत का पहला गार्बेज कैफे। आंध्र प्रदेश भारत की सबसे लंबी विद्युतीकृत रेलवे सुरंग 6.6 किलोमीटर। H5N5 ठीक है, एवियन इन्फ्लुएंजा से भारत मुक्त घोषित हो गया। राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय नोएडा ग्रेट ग्रेटर नोएडा में रवीश कुमार को पहला गौरी लंकेश अवार्ड भी दिया गया। यूएनओ मुख्यालय गांधी सोलर पार्क में, यूएनओ मुख्यालय में गांधी सोलर पार्क शुरू किया गया। तेजस एक्सप्रेस की बात करें तो लखनऊ दिल्ली से फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन भी है और आईआरसीटीसी के द्वारा, और इसमें अगर लेट होंगे तो भुगतान भी किया जाएगा, शायद सौ डेढ़ सौ रुपये और ढाई सौ रुपये। मुंबई की बात करें तो भारत का पहला तैरता हुआ बास्केटबॉल कोर्ट भी मुंबई में है। जोधैया बाई बैगा उमरिया की है, एमपी से इटली की प्रदर्शनी में पेंटिंग का प्रदर्शन। रिलायंस की अगर बात करें तो रिलायंस ने म्यूचुअल फंड के नाम बदलते हुए निप्पन म्यूचुअल फंड कर दिए हैं। यूएई विश्व का पहला, इसलिए निप्पन किसका पुराना नाम है? जापान का। यूएई विश्व का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विश्वविद्यालय की स्थापना करने वाला पहला देश। असम की अगर बात करें तो नागरिक नागरिकता रजिस्टर दो से अधिक बच्चे होने पर सरकारी नौकरी भी अयोग्य कर दिया। दुस्तलिक भारत उज्बेकिस्तान का सैन्य अभ्यास है। भावनगर गुजरात में विश्व के पहले सीएनजी पोर्ट टर्मिनल का निर्माण। अरुण भूमि की अगर बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का प्रथम हिंदी अखबार है। भांग की खेती वैध कर दी एमपी सरकार द्वारा। क्लाइमेट इमरजेंसी <coughs> शब्द है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी शब्द 2019। लोकपाल का लोगो डिजाइन करने के लिए किसे बुलाया था? जो अपने उत्तर प्रदेश के हैं प्रशांत मिश्रा जी को ये सिलेक्ट हुए थे। सऊदी अरब जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करने वाला प्रथम अरब देश। सना मारिन सबसे युवा पीएम याद रखना फिनलैंड की है सना मारिन। इसके बाद बात कर लेते हैं ला लीगा का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ये पहले गैर फुटबॉलर हैं रोहित शर्मा को। 2022 तक लक्ष्य रखा गया है राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड तक सभी गांवों को 2022 तक ब्रॉडबैंड कनेक्शन देना। और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय अब अंग्रेजी के अलावा छह अन्य भाषाओं में आएंगे जिसमें हिंदी भी शामिल है। ठीक है, तो दोस्तों ये था हमारा करंट अफेयर जिसको लगभग एक से सवा घंटे के में पूरा कवर करा दिया गया है और जो फैक्ट है उसको भी कवर कराया गया है। और भी अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ लेनी है तो मैंने पहले भी बोला सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपए में आपको इसकी पीडीएफ दे दी जाएगी और इसी के साथ साथ करंट अफेयर के क्वेश्चन भी आपको मैं इसी में प्रोवाइड करा दूंगा। Thank you for watching, have a good day.